विवादों के बाद रिलीज हुई पदमवत बॉक्स आफिस पर हिट साबित हुई फिल्म में रानी पदमवती का किरदार निभा रही दिपिका पादुगोन हाली में नहा धूपिया के शो बी एफफ स्विद्वोग में पहुची थी जहां दिपिका ने अपनी जिन्दी के कई किसे शेयर किये इसे बीच जब नहा ने रानी पदमवती के किरदार को लेकर सवाल किया तो दिपिका ने बड़ा ही शांदार जवाब दिया नहा धूपिया ने शो में दिपिका से सवाल किया था कि पद्मावत में रानी पद्मावती का रोल जादा अच्छे से और कौन कर सकता था इस पर डिपिका पादुकोन ने कहा रानी पद्मावती का किरदार मुझसे बहतर और कोई नहीं कर सकता था खेर अगर दिपिका ऐसा मानती हैं तो इस बात में पूरी सच्छाई भी है फिल्म में रानी पद्मवती के किरदार को उन्होंने जिस अंदास से पेश किया है उसको देखकर तो यही लगता है कि ये किरदार उनके सिवा कोई और नहीं कर सकता था 25 जनवरी को रिलीज हुई इस फिल्म में रनवीर सिंग अलावदिन खिलची और शाहित कपूर राजा रावल रतन सिंग के किरदार में नजर आये थे फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अब तक 200 करोर से जादा की कमाई कर चुकी है आपको हमारी ये स्टोरी कैसे लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं